Hello friends, welcome to Knowledge Shower. जिनका इस साल Delhi University law faculty का entrance एग्जाम क्रैक हुआ है और जो एडमिशन ले चुके हैं उनके माइंड में अब दूसरा क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि हमारी classes कब शुरू होंगी, और जो दिल्ली के बाहर से हैं उनके माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमें अब दिल्ली कब आना है और कब से हमारी classes शुरू हो जाएंगी। So as per the PG schedule thirty first of December तक आपके सारे एडमिशन्स कंप्लीट हो जाने चाहिए। तो इस हिसाब से अगर मैं classes देखूं तो कहीं ना कहीं फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी से आपकी classes शुरू हो सकती हैं, इसका शेड्यूल आ सकता है। तो आप ये अनुमान लगा लीजिए कि रेगुलर बेसिस पे फर्स्ट वीक के एंड से आपकी classes शुरू हो सकती हैं, या आप कह सकते हैं सेकेंड वीक के स्टार्टिंग से। तो अब आपको दिल्ली कब आना चाहिए जो आउटसाइड ऑफ दिल्ली रहते हैं। सो देखिए, जो दिल्ली में रहते हैं उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो जो दिल्ली से बाहर रहते हैं उनको एक चीज़ ये देखनी है कि उन्हें हॉस्टल के लिए भी अप्रोच करना है, और अगर हॉस्टल नहीं मिल रहा है तो उन्हें पीजी के लिए भी अप्रोच करना है। तो इस सिनारियो में आपको 2 या 3 जनवरी को दिल्ली आ जाना चाहिए, क्योंकि आपको फाइनलाइज करना है हॉस्टल, उसके लिए अप्लाई करना है, या फिर अगर हॉस्टल नहीं मिल रहा है तो आपको पीजीज के लिए भी फाइनलाइज करना है। So this is our second question कि हमें दिल्ली कब आना चाहिए या हमारी classes कब शुरू हो सकती हैं। अब अगली वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपको कौन सी किताबें पढ़नी है फर्स्ट Semester के लिए और क्या आपको दुक्की लेनी चाहिए। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में डील करने वाला हूं। Thank you so much, please subscribe our channel and share this video.